जो याचिकाकर्ता हैं वो ये कह रहे हैं कि उनके वकील कि अब देखिए डिटेल कॉपी आ जाए फैसले की, उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में भी अपील करने की सोचेंगे। लेकिन इस बीच अब कई प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं, धर्मगुरु सामने आ रहे हैं जो कई बातें कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं जरा सुनवाते हैं आपको।
अब अगर शिक्षण संस्थान अपने नियम बना रहे हैं, अगर स्कूल में यूनिफॉर्म है तो हमें स्कूल का यूनिफॉर्म फॉलो करना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए सबसे पहले एजुकेशन है, हमारे लिए सबसे पहले शिक्षा है। और इस्लाम में हिजाब पर कोई इतना बड़ी सख्ती और कानून नहीं किया है। उन्हीं ने कहा है एक आप सब और शालीन तरीके से सर को ढाक लीजिए। अब चाहे वो दुपट्टे से झाँकें, चाहे वो घूंघट से झाँकें, ढाकें, या हम अपने हिजाब से या स्कार्फ से ढाकें। अगर हमारे स्कूल के यूनिफॉर्म में अगर इस तरह की ड्रेस है और उस और किसी चीज़ को मना किया गया है तो हम सब भी शालीन ड्रेस पहन करके स्कूल के यूनिफॉर्म को फॉलो करें, स्कूल के रूल को फॉलो करें। और सुप्रीम कोर्ट में अगर ये आदेश हो गया है तो हम स्वागत करते हैं।
वर्डिक्ट को, जजमेंट को देखना पड़ेगा कि किस ग्राउंड पे उन्होंने एप्लीकेशन को डिसमिस किया है। और हमारा मानना तो यही है कि हर धर्म के लोगों को जो उनकी धार्मिक चीज़ें हैं उसकी परमिशन उनको मिलनी चाहिए, क्योंकि उसमें हमारा संविधान भी इजाज़त देता है, हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं और हमारा मजहब का हुक्म है। लिहाजा हमारा मानना यही है कि कोर्ट्स को भी संविधान के अनुसार ही काम करना चाहिए और परमिशन मिलनी चाहिए। अब।
देखिए, Karnataka High Court ने जो फैसला किया है, जाहिर है कि आइन और कॉन्स्टिट्यूशन का हिंदुस्तान का हर शहरी, चाहे वो किसी भी मज़हब का हो, उसका सम्मान करता है और उसने अपने फैसले में जाहिर है कि कानूनी जो दफ़ात हैं उस पर गौर करने के बाद ये फैसला किया है। लेकिन अगर आप मज़हब इस्लाम में गौर करें तो एक अदना सा भी तालिब इल्म जिसको इस्लाम के बारे में वाकफ़ियत है वो इस बात को यकीन के साथ कह सकता है कि मज़हब इस्लाम का पर्दा और हिजाब और सर ढकना ये एक अभिन्न हिस्सा है। मैं नहीं समझता हूँ कि मैं उस पर फैसले पर कोई टिप्पणी नहीं करता हूँ, लेकिन ये जो कहा गया है कि अभिन्न अंग नहीं है, ये किस बुनियाद पर कहा है, इसको मैं समझता हूँ कि पढ़ना पड़ेगा और गौर करना पड़ेगा। अब सवाल यह है कि जो बच्चियाँ हिजाब में स्कूल और कॉलेजेस में जाना चाहती हैं तो उनके लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खुला हुआ है। Karnataka High Court के बाद वो अपनी मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन इस्लाम हमेशा से पर्दे और हिजाब की तालीम देता है।